Hello everyone, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे a short monsoon diary जो कि रस्किन बॉन्ड द्वारा लिखा गया है। सो, इस चैप्टर में हमें रस्किन बॉन्ड की डायरी से लिखी हुई कुछ पेजेस या कुछ summary बताई गई है जो कि नेचर के बारे में है। तो जो रस्किन बॉन्ड है वो नेचर से बहुत करीब रहते हैं, यानी नेचर उन्हें बहुत पसंद है और रस्किन बॉन्ड मसूरी में रहते हैं। तो मसूरी में क्योंकि नेचर बहुत ही खूबसूरत जगह मसूरी है, एक हिल स्टेशन है उत्तराखंड में, देहरादून में। सो मैं खुद गई हूँ वहाँ, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। और तो रस्किन बॉन्ड का घर वहाँ पे है, तो वो अपनी डायरी में रोज़ कुछ ना कुछ नेचर से रिलेटेड, अपनी ज़िंदगी से रिलेटेड लिखते थे। सो उस उनकी डायरी में जो भी लिखा था वो इस चैप्टर में हमें बताया गया है। तो हम अपनी जो है summary शुरू करते हैं। तो हमारी short monsoon diary शुरू होती है जिसमें डायरी में जून 24 को वो बताते हैं रस्किन बॉन्ड कि उनके साथ क्या-क्या हुआ। सो वो ये कहते हैं कि पहले पहला दिन था मानसून का। तो जो मसूरी है ज़्यादातर वहाँ पे ठंड ही रहती है, ठंड मतलब मौसम बहुत अच्छा रहता है और बारिश ज़्यादा रहती है। तो पहला दिन था मानसून का और जो मानसून की धुंध थी पूरे जगह छा रखी थी। वो ये कह रहे हैं कि बहुत अजीब था क्योंकि अभी थोड़े ही देर पहले जो चिड़िया थी वो गा रही थी, यानी चहचहा रही थी, क्योंकि जंगल है वहाँ पे तो बहुत सारी चिड़िया और बहुत सारे जानवर होते हैं। तो लेकिन अभी गा रही थी, लेकिन अभी क्या हुआ, उस धुंध मानसून की जो बारिश की जो धुंध होते हैं, जो बादल होते हैं, उसने पूरे बादल को ढक दिया, जैसे कि कम्बल ओढ़ ओढ़ दिया हो सारे पहाड़ों ने। तो वो क्योंकि जो मानसून का जो मसूरी का वेदर है बहुत अनएक्सपेक्टेड है, कभी भी दो मिनट में धूप आ जाती है, दो मिनट में बारिश होने लगती है। और क्या है ना, बहुत ज़्यादा ठंड होती है वहाँ, ऊँचे एल्टीट्यूड पे है, हाइट पे है, तो क्या होता है जो बादल होते हैं ना ऊपर की तरफ उठते हैं, ऐसा लगता है जैसे बादल छू रहे हों। और जब बरसात होती है तो और भी बादल बादल दिखते हैं, यानी मतलब दिखने में थोड़ी आसानी नहीं होती क्योंकि काफ़ी सारा कोहरा या धुंध छा जाती है। तो वो कहते हैं एक एक घंटे पहले अभी चिड़िया चहचहा रही थी, गाने गा रही थी, लेकिन अब बिल्कुल शांत है जंगल और ऐसा लग रहा है जैसे रात हो गई हो। तो वो कहते हैं जो इतनी ज़्यादा धुंध थी, जो बीजू एक बच्चा था जो उन्हीं के घर के पास रहता था, तो बीजू अपनी बहन को बुला रहा था और मैं सिर्फ उसकी आवाज़ ही सुन पा रहा था और मैं सुन रहा था कि जैसे वो बाहर भाग भाग के अपनी बहन को आवाज़ लगा रहा है, लेकिन मैं उसकी आवाज़ मैं उसको देख नहीं पा रहा था। अब जून 25 की एंट्री है, यानी हर एक दिन वो लिखते हैं कि उन्होंने क्या-क्या देखा। सो जून 25 को कहते हैं कि अब जेनुअली रेन शुरू हो गई, हल्की सी गर्माई थी, थोड़ी सी ह्यूमिड थी, यानी थोड़ा जैसे जो मौसम में थोड़ी नमी सी थी और ज़्यादा ठंडा तो था क्योंकि हमेशा यहाँ पे ठंडा ही रहता है। जो प्लांट्स थे उन्हें भी जैसे निकलने शुरू हो गए थे क्योंकि मानसून आता है तो नए नए फूल खिलते हैं, तो कोबरा लिली भी थोड़े थोड़े खिलने शुरू हो गई थी, निकलनी शुरू हो गई थी।
एक स्कूल के बच्चे ने, एक स्कूल बॉय ने मुझसे पूछा कि आप हिल स्टेशन और वैली को मुझे एक सेंटेंस में बताइए। तो मैं क्या, मैंने कहा कि एक पैराडाइज जैसा है मसूरी। फिर कहते हैं जून सत्ताईस, तो जून सत्ताईस की एंट्री में वो बताते हैं कि जो बारिश है, बारिश शुरू हो गई थी। तो जब बारिश शुरू होती है तो ये हमें एक संदेश देती है कि कुछ और नए विजिटर्स हमारे इस मसूरी में आने वाले हैं। अब जो लेपर्ड, जो लेपर्ड है वैसे तो वो जंगल में रहते हैं, लेकिन जब बरसात शुरू हो जाती है तो वो थोड़ा ना लोगों के घरों की तरफ बढ़ने लगते हैं, ठीक है। और लीचेस, लीचेस एक जोंक टाइप होती है जो खून पीती है, यानी जैसे मैं भी एक बार जब मसूरी गई थी तो मेरे पैर में जैसे वो ना हम नॉर्मल जब हम घूमते हैं तो वो पैर में जैसे चिपक जाती है एंड वो ब्लड सक करती है, तो बहुत जिसको निकालना बड़ा पेनफुल होता है एंड आपको पता भी नहीं चलता कि वो लग गई। तो ये बहुत कॉमन होता है मसूरी में। तो वो कहते हैं कि लेपर्ड भी आने शुरू हो जाते हैं और लीचेस, हर जगह लीचेस होते हैं। आप ज़रा सा भी चलते हैं तो आपके पैरों में वो लग जाती है अगर आपने शूज़, शूज़ नहीं पहने होंगे तो। तो कल की बात है, कल शाम की बात है कि एक जो लेपर्ड होता है वो एक कुत्ता ले गया, जो जो सर्वेंट होगा, जो एक स्कूल में काम करता होगा, तो उसका घर था, क्योंकि क्या होता है अलग-अलग क्वार्टर्स होते हैं सर्वेंट्स के, तो वहाँ पे वो रहता होगा। और मसूरी बेसिकली जंगल ही है पूरा, तो वहाँ पे क्वार्टर में था, तो उसका डॉगी होगा, तो जो लेपर्ड है वो उसके डॉगी को ले गया। और शाम को उसने लेपर्ड ने बीजू की जो एक बच्चा है उसकी गाय को भी उसने अटैक किया, लेकिन बीजू की माँ जब चिल्लाई तो वो जो शेर लेपर्ड था वो भाग गया। और लीचेस, लीचेस तो हर दिन कहीं ना कहीं चिपक ही जाती हैं। और अदर जो अराइवल मतलब और जो पक्षी आते हैं वो है स्कारलेट मिनीवेट्स, एक बहुत प्यारी कलर की, बहुत ही प्यारी येलो कलर की चिड़िया होती है जो बहुत ही ब्राइट येलो होती है और ऐसा लगता है कि जैसे पेड़ों में वो, जैसे पेड़ में ज्वेलरी की तरह मतलब अलग से चमकती है और बहुत ही खूबसूरत लगती है। अब एक और जो चिड़िया होती है वो होती है ड्रोंगोस। तो ड्रोंगोस बहुत अग्रेसिव होती है, थोड़ी गुस्सैल होती है, और वो ना जो ये चिड़िया होती है ना येलो कलर की मिनीवेट्स, इनको ना भगाती रहती है, यानी इनकी राइवलरी चलती रहती है। तो ऐसे मानसून में वो ये कहते हैं कि जो झाड़ियाँ वगैरह है वो भी बहुत तेज़ी से ग्रो करती हैं, पूरे जो पेड़ों को ढक देती हैं, और इंसेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा निकलते हैं। बारिश आती है तो खाने की भी कमी नहीं रहती और पूरा ज़मीन जो है चिपचिपी सी रहती है। तो वो अगस्त दो में आ जाते हैं अब। तो वो कहते हैं कि सारी रात बारिश होती रही और जो मेरी छत है वो टीन की थी, तो इससे आवाज़ आती रही ड्रम ड्रम, जैसे कि जब बारिश होती है ना बहुत भारी मतलब बारिश होती है तो जब टीन की जो छत होती है ना उसमें काफ़ी आवाज़ होती है। वो कहते हैं कि कोई मतलब कोई तूफ़ान नहीं आया, कोई बिजली नहीं कड़की, लेकिन बारिश होती रही, तेज़ बारिश होती रही रात भर, और इसकी वजह से मैं जगा रहा क्योंकि जो आवाज़ की वजह से मुझे नींद नहीं आई। अब अगस्त तीन की बात करते हैं कि बारिश जो थी वो रुक गई, जो सूरज था वो निकल आया और पहाड़ियों पे दिख रहा था, वो बहुत खूबसूरत लग रहा था। औरतें सब अपने कामों पे निकल गई थी, क्योंकि जब बारिश होती है नॉर्मली तो बहुत जो ज़रूरी लोग होते हैं वही निकलते हैं काम पे, लेकिन जब धूप आती है तो सब अपने काम में शुरू हो जाते हैं। औरतें अपने बाहर जो थी अपनी गाय को चरा रही थी, और मैं जो गाय की जो गले में जो घंटी होती है उनकी आवाज़, उनकी टिंकल, उनकी बेल की आवाज़ मैं सुन पा रहा था। जो ओक ट्री थे वहाँ पे कौवे बैठे थे और अपने शरीर से, अपने फेदर से, अपने पंखों से और अपने पंजों से जो पानी की बूंदें होती हैं वो ऐसे झाड़ रहे थे। और जो पानी वाटर मतलब जो पाइप्स होते हैं उसमें से पानी जो है ड्रेन हो रहा था, निकल रहा था, यानी अब बारिश रुक गई है, दोबारा से नॉर्मल हो रहा है सब चीज़ें। लेकिन अगस्त बारह को फिर वो बोलते हैं अगस्त बारह को क्या हुआ, अब फिर से एंडलेस रेन, ऐसी बारिश जो रुकने का नाम ही नहीं ले रही और पूरी परमानेंट धुंध छा गई, क्योंकि मसूरी बहुत ही अनएक्सपेक्टेड प्लेस है, कभी बारिश हो जाती है और बारिश तो बहुत ही ज़्यादा होती है, जैसे एक बार जो झड़ी लग जाती है then continue रहती है वो। तो वो कहते हैं कि भाई परमानेंट पूरी धुंध छा गई और हमने सूरज आठ या नौ दिन से सूरज नहीं देखा, हर एक चीज़ गीली गीली थी, पूरा ज़मीन गीली, पेड़ गीले, सब चीज़ें गीली। बस मैं अपने कमरे में ही घूम रहा था और खिड़की से जब मैं बाहर देखता था तो कुछ लोग छाता लिए नज़र आ जाते थे। जो हिल साइड थी यानी जो पहाड़ का साइड था, पूरी ग्रीन और ख़ूबसूरत फूलों से छोटे छोटे फूल खिल रहे थे, आने लग रहे थे और पूरा जो ग्रीन हिल्स थी पूरी ग्रीन थी। अब इकतीस अगस्त को वो कहते हैं अगस्त का लास्ट दिन था और जो मानसून की वजह से जो है पेड़ पौधों की ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो गई, सब कुछ बहुत ग्रीन लग रहा था और जो थे अलग अलग फूलों के सीड्स भी खिल चुके थे, यानी सीड्स भी निकल रहे थे, यानी हर तरह के खूबसूरत जो कोबरा लिली थी वो पूरी लाल हो गई थी, यानी पूरे। और जब कोबरा लिली लाल होती है यानी उसके जो सीड्स होते हैं वो जब रेड टर्न हो जाते हैं तो इससे ये पता चलता है कि जो बारिश है वो अब ख़त्म होने वाली है। अलग अलग तरह के जो फूल थे वो खिल उठे थे, जो बाग बाग होते हैं फूलों के वो खूबसूरत फूलों से बिल्कुल खिल गए थे। वाइल्ड या जो डेलिया का फूल होता है, लाल डेलिया, पीला डेलिया, मैजेंटा कलर का डेलिया, सब के सब खूबसूरत खिल रखे थे। और जो सांप और रोडेंट्स होते हैं वो भी अपने बिलों से बाहर निकल रहे थे क्योंकि उनके बिलों में पानी भर गया था, इसलिए वो कभी किसी के छत पे घुस जाते थे, कभी किसी के एटिक में घुस जाते थे, कभी किसी के गोडाउन में घुस जाते थे। और जहाँ भी आवाज़ आती थी तो सुनाई देता था, अरे अरे इसको मारो, इस सांप को मारो, अरे ये रोडेंट घुस गया। तो जो रोडेंट्स होते हैं छछूंदर को जो हम अपनी हिंदी लैंग्वेज में बोलते हैं, तो जो किसी के घर में घुसा होगा तो उनकी दादी माँ चिल्ला रही थी, अरे इस छछूंदर को मत मारो, छछूंदर बहुत लकी होते हैं, वो पैसे लेके आते हैं। सो वो कहते हैं मुझे तो नहीं पता, लेकिन मुझे कुछ चेक मिला था, मैं श्योर नहीं हूँ कि ये छछूंदर की वजह से हुआ, लेकिन मुझे चेक मिला था मेल में, और बहुत बड़ा चेक नहीं था, यानी बहुत ज़्यादा पैसों का चेक नहीं था, लेकिन थोड़े बहुत पैसे थे जो जो मैंने welcome किया, ऑफकोर्स मुझे बहुत अच्छा लगा। तो वो अक्टूबर थ्री की बात करते हैं, यानी अगस्त ख़त्म और अक्टूबर थ्री की बात करते हैं। वो की कहते हैं कि हम मानसून से सीधा विंटर्स में आ गए, क्योंकि मानसून शुरू हुए थे जून में एंड अक्टूबर में शुरू हो जाता है विंटर्स, क्योंकि हिली रीजन है। और बारिश बारिश अब बारिश के साथ साथ ओला भी गिरने लग गया। जो आसमान था आ, मतलब जब ओले गिरते हैं तो ओले गिरने के बाद जो आसमान होता है बिल्कुल साफ़ हो जाता है और बहुत ही खूबसूरत धूप आ रही थी, बिल्कुल सुनहरी लाइट ऐसे लग रही थी। तो वो कहते हैं जनवरी ट्वेंटी सिक्स, यानी सीधा अक्टूबर से वो जनवरी भी आ जाते हैं। तो कहते हैं विंटर्स की जो रेंज थी हिल्स में बहुत ही खूबसूरत थी, बहुत ही शांत और बहुत अच्छा लगता था सर्दियों में अपने घर में बैठ रह रहना। और भारी बारिश हो रही है, अपने घर में बैठा हूँ। मेरा जो फ्रेंड मेरे साथ रहता था वो था नहीं और मैं बहुत लोनली, बहुत अकेला था। शांति में मैं अपने बैठा था और धुन जैसे बारिश की, जैसे एक धुन में मैं बारिश की धुन सुन रहा था और जब हवा चलती थी तो पत्तों पे जैसे पड़ती थी वो हवा, तो पत्तों के खड़खड़ाने की हवा या जो छत पे जब वो बारिश गिरती थी तो उसकी हवा, उसकी आवाज़, तो ये सब आवाज़ में मैं आराम से बैठा था। और जैसे ही मैं विंडो में बैठा था तो विंडो में मैं बैठा बाहर देख रहा था तो कभी बारिश रुकती थी, कभी बारिश होने लगती थी, मतलब रुकना चलना रुकना चलना, ऐसी बारिश हो रही थी। तो मार्च तेईस की बात करते हैं कि आखिर मार्च होने वाला है, यानी मार्च ट्वेंटी थ्री थर्टी तारीख होने वाली है, तो मार्च तेईस को कहते हैं आखिर मार्च था, विंटर्स ख़त्म हो रहे हैं। और मैंने क्लाउड देखा, ब्लैक क्लाउड्स जो थे हमारे मतलब बादल में वो सब जा रहे थे, मसूरी के ऊपर थे वो चले गए थे। और मतलब पहले ओले पड़े होंगे, फिर जो है बादल काले बादल आए, बारिश हुई, ओले पड़े, आधे घंटे तक करीबन ओले पड़े, उसके बाद जो आसमान बिल्कुल साफ़ हो गया। और मैं जैसे मैं लिख रहा हूँ ये, तो मैं देख रहा हूँ कि मेरे सामने खिड़की पे एक, मतलब खिड़की से बाहर मैं देख रहा हूँ तो एक खूबसूरत सा रेनबो बन रहा है। और यहाँ पे हमारी ये जो इनकी डायरी है, a short monsoon diary ख़त्म होती है। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही हो। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। एंड Class 8 के मैंने लगभग सारे चैप्टर्स कंप्लीट कर दिए हैं, जो बचे हैं वो मैं जल्दी से कंप्लीट कर रही हूँ। Playlist का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ एंड मैं कमेंट में भी पिन कर दूँगी, प्लीज़ चेक कर लीजिए। Thanks for watching.